भारत 2030 तक आर्थिक महाशक्ति बनने का जो सपना देख रहा है, अपने गांव के विकास का, अपने किसानों के विकास का, युवाओं के हाथ में रोजगार दे करके दुनिया की तीन महाशक्तियों में शामिल होने का जो ताना बाना बुन रहा है, उस ताने बाने में एक बड़ा धागा food processing का है, खाद्य प्रसंस्करण का है। तो दोस्तों, आज की चर्चा में हम food processing को, खाद्य प्रसंस्करण को विभिन्न आयामों से, विभिन्न नजरियों से देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो मैं लोकेश त्रिपाठी अभिवादन स्वीकार कीजिए मेरे तरफ से, और आइए जुड़ते हैं food processing से, समझते हैं food processing को। जब हम food processing की परिभाषा देते हैं तो सीधी सीधी एक बात कही जाती है कि किसान के खेत से निकल करके और उपभोक्ता के प्लेट तक पहुंचने में हमारे खाद्य पदार्थ जिन जिन प्रक्रियाओं से गुजरते हैं, जिन जिन चरणों से गुजरते हैं, वे सारे की सारी प्रक्रियाएं, वे सारे के सारे चरण food processing में शामिल किए जाते हैं। ये देखिए, यहां थाली में मैंने दिखा दिया, अचार है, जूस है, मीट है, रोटी है, दाल है। खेतों में गेहूं उगता है, रोटी नहीं उगती है। गेहूं आटे में तब्दील किया जाता है, फिर रोटी में बनता है। आंवला, मौसमी, अनार उगते हैं, जूस नहीं उगते हैं। उस आंवले, मौसमी, अनार को जूस में तब्दील किया जाता है, अचार में तब्दील किया जाता है। मीट को पैक किया जाता है, पैकिंग की जाती है, बाजार तक उतारा जाता है। यानी खेत में वस्तुएं जैसे उत्पादित होती है, सीधे वैसे उपभोक्ता के प्लेट में नहीं पहुंचती हैं। विभिन्न प्रकार की रूपांतरण प्रक्रियाओं से गुजरती हैं, विभिन्न प्रकार के बदलावों की प्रक्रियाओं से गुजरती हैं। और इन बदलावों की प्रक्रियाओं से इन खाद्य पदार्थों को गुजरने में जिन जिन नीतियों का सहयोग लिया जाता है, जिन जिन संस्थानों का सहयोग लिया जाता है, जिन जिन तकनीकियों का सहयोग लिया जाता है, वो सब कुछ food processing में शामिल होती हैं। इसलिए food processing की जो सर्वश्रेष्ठ परिभाषा उभर करके आती है वो ये है कि किसान के खेत से लेकर के किसान के खेत से लेकर के उपभोक्ता के प्लेट तक आने में हमारे खाद्य पदार्थ जिन जिन प्रक्रियाओं से गुजरते हैं वो food processing कहलाता है। इसमें सफाई शामिल है, इसमें पैकिंग शामिल है, इसमें कई वस्तुओं का मौलिक रूपांतरण कर दिया जाता शामिल है, इसमें प्रोसेसिंग करने वाली यूनिट शामिल होती है, इसमें सप्लाई चेन शामिल होते हैं, इसमें कोल्ड स्टोरेज शामिल होते हैं, इसमें वेयर हाउस शामिल होते हैं। ये सारे के सारे food processing के कंपोनेंट हैं, अवयव हैं। चर्चा हम एक एक पर विस्तार से करेंगे, अपने एग्जाम के नजरिए से करेंगे। तो आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये food processing होता कितने प्रकार का है, खाद्य प्रसंस्करण होता कितने प्रकार का है। तो हम जब चर्चा करते हैं टाइप ऑफ food processing पर, खाद्य प्रसंस्करण के प्रकारों पर, तो हमें तीन बातें समझ में आती है कि food processing तीन प्रकार के होते हैं। एक को कहा जाता है प्राइमरी प्रोसेसिंग, दूसरे को सेकेंडरी प्रोसेसिंग और तीसरे को टर्सरी प्रोसेसिंग कहा जाता है।
प्राइमरी प्रोसेसिंग में कहा जाता है कि रॉ मटेरियल में थोड़ा बहुत परिवर्तन करके खाने के योग्य बना दिया जाता है। जैसे बाग से एप्पल को तोड़ा, उसकी सफाई की और उसकी पैकिंग कर दिया, कार्टून में गत्ते में पैक कर दिया, मार्केट में जाएगा। कुछ बदला नहीं है, तोड़ा है, थोड़ा साफ ऑफ किया है, पैकिंग कर दिया है। आम को तोड़ा है, पैकिंग कर दिया, केले को तोड़ा है, पैकिंग कर दिया, अनार को तोड़ा है, पैकिंग कर दिया है। जितने भी फल सब्जियां इनको क्या किया, तोड़ा है, पैकिंग कर दिया है। तो ये फल सब्जियां शामिल हो जाते हैं किसमें, ये सारे के सारे लोग शामिल हो जाते हैं प्राइमरी प्रोसेसिंग में। ठीक उसी प्रकार का दूसरा है सेकेंडरी प्रोसेसिंग। सेकेंडरी प्रोसेसिंग में जो कृषि उत्पाद होते हैं उनमें इस प्रकार बदलाव लाया जाता है कि उनकी भौतिक विशेषताएं बदल जाती हैं, उनके फिजिकल कैरेक्टर चेंज हो जाते हैं। जैसे कॉफी के बीज से कॉफी पाउडर बना लिया जाता है, खेत में तो कॉफी के बीज उगते हैं ना, उनसे पाउडर बनाया जाता है। तो भौतिक विशेषताएं बदल रही है, रासायनिक विशेषताएं नहीं बदल रही है। गेहूं से आटे बना लिया जाता है, आटे में गेहूं को आटे में तब्दील किया जाता है, भौतिक विशेषताएं बदल रही है। मांस को डिब्बा बंद किया जाता है, जानवरों को स्लाटर हाउस में काट करके उनकी पैकिंग करके विदेशों में सप्लाई की जाती है। इसमें क्या है, सिर्फ भौतिक विशेषताएं बन रही है। बड़ी बकरी को हमने काट के छोटे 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 टुकड़ों में मीट में तब्दील कर दिया, मुर्गी को काट के मीट में तब्दील कर दिया, कॉफी के बीज को कॉफी पाउडर बना दिया, गेहूं से गेहूं का आटा बना दिया। यानी भौतिक विशेषताएं बदल रही हैं, इन्हें हम सेकेंडरी प्रोसेसिंग में रखते हैं। ठीक उसी प्रकार की होती है तीसरी, जिसे हम टर्सरी प्रोसेसिंग कहते हैं। टर्सरी प्रोसेसिंग में हम क्या करते हैं, <coughs> जो हमारे खाद्य पदार्थ हैं उन्हें तुरंत खाने की स्थिति में ला देते हैं। मतलब हम खाद्य पदार्थों को जूस बना लेंगे, पैकेट में रख देंगे, डिब्बे में, मार्केट में जाइए, खोलिए, पी जाइए, यानी वो तुरंत खाने की स्थिति में। हम मुरब्बा बनाते हैं, अचार बनाते हैं, चिप्स बनाते हैं, तमाम बेकरी उत्पाद बनाते हैं, ब्रेड इत्यादि, ये सारे किसमें आते हैं? ये सारे के सारे टर्सरी प्रोसेसिंग में आते हैं। पूरे के पूरे गौर से देखिएगा, पूरे के पूरे खाद्य प्रसंस्करण इंडस्ट्री को, खाद्य प्रसंस्करण को, ये इन्हीं तीन प्रकारों के दिखेंगे। ये रहे खाद्य प्रसंस्करण के प्रकार। साथ ही साथ अब थोड़ी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आपने समझा food processing की परिभाषा, आपने समझा food processing के प्रकार। इस food processing पर इतनी चर्चा हो रही है, इसे गांव के विकास के वाहक के रूप में देखा जा रहा है, इसे खेती किसानी के विकास के वाहक के रूप में देखा जा रहा है। यह भी कहा जा रहा है अर्थशास्त्रियों द्वारा कि भारत की कृषि जो घाटे में जा रही है, विशेष करके लघु और सीमांत किसान के लिए जो वरदान की जगह अभिशाप बनते जा रही है, इस खेती को, इस किसानी को पुनः वरदान बनाया जा सकता है। खेती को प्रॉफिटेबल बिजनेस का रूप दिया जाता है, दिया जा सकता है। कृषि को जीवन निर्वाह कृषि से व्यवसाय के रूप में स्थापित किया जा सकता है, इसी food processing के भरोसे, इसी food processing के सहारे। तो क्या वाकई ऐसा कुछ है? क्या विकसित भारत की जो इबारत लिखी जाएगी उसमें food processing का इतना महत्व है कि भारत इसके सहारे विकसित भारत तब बन सकता है, या विकसित भारत बनने में इस food processing का एक बड़ा महत्व हो सकता है? तो आइए इसकी संभावनाओं को टटोलते हैं, तलाशते हैं। तो एक बात तो आप लोग सीधे सीधे देख रहे हो, हमारी जीवन शैली लगातार बदलती जा रही है। हम सबकी जीवन शैली, भारत की जीवन शैली लगातार बदलती जा रही है। सच तो यह है कि ग्रामीण भारत कस्बाई भारत में तकरीबन तकरीबन तब्दील होने के कगार पर खड़ा है और कस्बे शहरों में तब्दील होने की कगार पर खड़े। बहुत तेजी से हमारे गांव कस्बों में बदलते जा रहे हैं, कस्बों छोटे शहरों में, छोटे शहर बड़े शहरों में बदलते जा रहे हैं। और इन सबसे हमारी जीवन शैली भी लगातार बदल रही है, हमारी खान पान यानी आहार की आदतें भी लगातार बदल रही है। अब उपभोक्ता स्वाद की, की तलाश कर रहा है। खाना सिर्फ पेट भरने के लिए नहीं चाहिए, खाना स्वाद के लिए चाहिए। और ये तीनों चीजें, बदलती जीवन शैली, आहार आदतें, उपभोक्ताओं का स्वाद, इस उद्योग को विस्तार प्रदान कर रहा है। और यह भी तय हो चुका है कि यह उद्योग सभी के लिए लाभकारी है। तो देखते हैं कैसे सभी के लिए लाभकारी है। तो सभी में किसान कहां खड़ा है, उपभोक्ता कहां खड़ा है और अंततः हमारी अर्थव्यवस्था कहां खड़ी है। अगर किसान के नजरिए से इस food processing को देखा जाए तो बेहतर आय प्राप्त होती है। और जब बेहतर आय प्राप्त हो, नींबू की खेती कर लीजिए, आपके पास थोड़ी सी जमीन है, नींबू के पेड़ लगा लीजिए, नींबू तोड़ करके बेचिए, अच्छे पैसे मिल रहे हैं। यानी बेहतर आय की संभावनाएं हो रही हैं, खेती का रिस्क कम हो रहा है। यहां नींबू एक उदाहरण है। <coughs> किसी भी की खेती से प्रॉफिट पाया जा सकता है। मिर्च की खेती कर लीजिए, थोड़ा सा ही है, food processing यूनिट को मिर्च बेचिए। मछली पालन पालन कर लीजिए, यूनिट को मछली बेचिए। यानी इस बात की संभावनाएं हैं कि food processing आगे बढ़ेगा तो किसान को उससे आय प्राप्त होगी, खेती का रिस्क कम होगा। एक बात मैं बताता हूं, आपने मार्केट से चिप्स खरीदा होगा, लेज दस रुपए बीस रुपए का मिलता है, बच्चे खाते हैं, आप लोग भी खाते ही होंगे। कभी लेज को दस रुपए का लेज खरीदिएगा, फाड़ करके फेंकिएगा, उससे जितना ये चिप्स निकलता है आलू वाला ना, बमुश्किल से एक आलू का होता है।
अगर मार्केट कास्ट निकाली जाए तो एक आलू, थोड़ा सा नींबू, थोड़ा सा मिर्च, नमक उसमें पड़ा हुआ है और पैकिंग कर दी गई है। दो रुपए, दस रुपए का जो लेज आपके हाथ में आता है उसकी लागत एक से डेढ़ रुपए से अधिक की नहीं है, लेकिन मार्केट में दस रुपए का खूब बिकता है। अब देखिए, जिस व्यक्ति ने आलू उगाया, पसीना बहाया, उसको उस एक आलू की कीमत पच्चीस पैसे भी नहीं मिली। और जिस व्यक्ति ने आलू खरीदा, उसमें नींबू, मिर्ची, नमक डाला, सब कुछ किया, बमुश्किल से डेढ़ रुपए की लागत लगाई, पचास पैसा और जोड़ लिए, दो रुपए की लगाई, दस रुपया में बेचा, उसने आठ रुपया कमा लिया। यही है food processing. पांच रुपए का मक्का खरीदा, उसे भूना, पैकिंग किया, नाम रख दिया पॉपकॉर्न और सत्तर पचहत्तर रुपए में बेच दिया, पूरा शहर खरीद रहा है। तो पांच रुपए का मक्का जिस किसान का बिका उसकी लागत तो दो तीन रुपए होगी। एक जिसने मेहनत किया, खाद डाली, बीज डाली, कीटनाशक डाला, उसको एक दो रुपए ही मिले, लेकिन जिसने उसका व्यापार कर दिया वो सत्तर पचहत्तर रुपए कमा लिए। किसी प्रसिद्ध शायर ने एक बार कहा था कि एक रोटी एक रोटी को बेलता है, दूसरा रोटी खाता है, तीसरा रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूं, यह तीसरा व्यक्ति कौन है? इस देश की संसद मौन है। तो भारत सरकार कह रही है कि अब हम मौन नहीं रहेंगे, हम इस ये जो तीसरा व्यक्ति है जो बड़ा लाभ का हिस्सा लेकर के चला जा रहा है, या अब तीसरा व्यक्ति कोई और नहीं, हमारा किसान होगा, हमारा अन्नदाता होगा। हम food processing को गांव तक ले जाएंगे, घर तक ले जाएंगे, एक एक किसान तक ले जाएंगे, और हम किसान को इस food processing के माध्यम से बेहतर आय दिलवाएंगे, उनके रिस्क को कम करेंगे। तो किसान के नजरिए से तो बड़ा ही फायदेमंद है यह food processing. जब हम उपभोक्ता के नजरिए से देखते हैं तो यह भी दिखता है कि उपभोक्ता को खाद्य विविधता प्राप्त होती है, होनी भी चाहिए। अगर उपभोक्ता बाजार में खड़ा है, पैसा लेकर के खड़ा है, पेमेंट करने की स्थिति में खड़ा है, तो उसे उसका हक है कि ढेर सारे प्रकार के खाद्य पदार्थ, विभिन्न स्वाद के खाद्य पदार्थ, स्वास्थ्य के लिए विभिन्न प्रकार के लाभदायक खाद्य पदार्थ उसके लिए उपलब्ध हों। Food processing ये सब कुछ कर रहा है, इसलिए उपभोक्ता भी फायदे की स्थिति में है, उसे बेहतर मूल्य पर नए नए उत्पाद प्राप्त हो रहे हैं। वहीं अगर हम अर्थव्यवस्था की स्थिति देखें तो अर्थव्यवस्था में food processing के कारण नए व्यवसाय उत्पन्न हो रहे हैं। Food processing ही एक नए व्यवसाय के रूप में इस्टेब्लिश हो रहा है और इससे रोजगार के अधिक अवसर सृजित हो रहे हैं। और जब रोजगार के अधिक अवसर सृजित होते हैं तो अर्थव्यवस्था को लाभ तो मिलता ही मिलता है। यानी किसान भी फायदे की स्थिति में है, उपभोक्ता भी फायदे की स्थिति में है, अर्थव्यवस्था भी फायदे की स्थिति में है। संभावनाएं इस बात की हैं कि किसान के हाथ भी मजबूत होंगे, उपभोक्ता के साथ कंज्यूमर जस्टिस होगा, यानी बाजार में जाएगा तो उसके उसके पैसे के बदले उसे जिस प्रकार की वस्तु चाहेगा उसे मिलेगी और अंततः अर्थव्यवस्था को लाभ होगा, संपूर्ण देश को लाभ होगा, संपूर्ण समाज को लाभ होगा। तो ये संभावनाएं हैं। इन संभावनाओं के साथ साथ अगर हम देखें कि भारत की विशेष करके संभावनाएं क्या है, भारत की विशेष करके संभावनाएं क्या है, ये संभावनाएं तो पूरी दुनिया की हैं, थोड़ा भारत पर फोकस करती हैं। तो भारत की संभावनाएं भी बड़ी उज्जवल दिख रहे हैं, क्योंकि भारत के पास एक व्यापक उत्पादन आधार है। सभी आज लबालब उत्पादन हो रहा है, गोदाम भरे हुए हैं हमारे। और जब भारत के पास व्यापक उत्पादन आधार है तो food processing के सहारे भारत विश्व का अग्रणी खाद्य आपूर्तिकर्ता बन सकता है। यानी पूरी दुनिया के बाजार में food processing के सहारे भारत एक बड़े खिलाड़ी की भूमिका निभा सकता है। साथ ही साथ पूरी दुनिया की तो बात छोड़िए, भारत के पास उसका खुद का बड़ा घरेलू बाजार है। हमने कहा कि भारत कस्बाई भारत में तब्दील हो रहा है, तेजी से शहरी भारत में तब्दील हो रहा है, महानगरीय भारत में तब्दील हो रहा है। और जैसे जैसे शहरीकरण बढ़ता है, food processing का विस्तार बढ़ता है। तो भारत का खुद का घरेलू बाजार ही बड़ा है। यदि भारत अपने ही बाजार की जरूरतें पूरा कर ले तो यह उद्योग अर्थव्यवस्था को बहुत लाभ पहुंचा सकता है। यह भारत की संभावना है, बहुत लाभ पहुंचा सकता है। भारत में अगर कुछ बिंदुओं की बात करें तो भारत में शहरीकरण तेजी से बढ़ रहा है। भारत में मध्य वर्ग की आय तेजी से बढ़ रही है। महिलाएं घर से बाहर निकल करके काम कर रही है, और जब महिला घर से बाहर निकल करके काम करेगी तो वह कहेगी हम चकला बेलन नहीं चलाएंगे, हम भी नौकरी करके आ रहे हैं, हम भी थक गए हैं, चलो बाहर खाना खा के आते हैं, किसी रेस्टोरेंट से खाना खा करके आते हैं या खाना ऑर्डर करके मंगा लेते हैं। तो महिलाएं घर जो घर से बाहर काम निकल करके काम कर रही हैं, यह भी food processing उद्योग को विस्तार दे रहा है। जो शहरीकरण बढ़ रहा है वो food processing उद्योग को विस्तार दे रहा है। मध्य वर्ग की आय बढ़ रही है, जब इनकम बढ़ती है तभी ना वो हर महीने बर्थडे मनाने, मैरिज एनिवर्सरी मनाने और सैटरडे संडे मनाने होटल रेस्टोरेंट तक जाता है, मार्केट में खाने पीने जाता है, तभी तो इस food processing उद्योग का विस्तार होता है। यानी कुल मिला जुला करके भारतीयों के खान पान और जीवन शैली में बदलाव आ रहा है, और यह सब बढ़ता हुआ शहरीकरण, मध्य वर्ग की बढ़ती आय, महिलाओं का घर से बाहर निकलना, बदलती जीवन शैली, इससे खाद्य प्रसंस्करण में बेहतर संभावनाएं उत्पन्न हो रही है। और इन संभावनाओं ने किसानों के लिए, प्रसंस्करणकर्ताओं के लिए, संयंत्र निर्माताओं के लिए, फूड टेक्नोलॉजिस्ट के लिए असीमित अवसर उत्पन्न किए हैं, असीमित अवसर उत्पन्न किए हैं। भारत में अगर देखा जाए तो भारत में एग्री वैल्यू चेन का, एग्रीकल्चर वैल्यू चेन का बहुत विकास नहीं हुआ।
जैसे भारत में वेयर हाउस का, कोल्ड स्टोरेज का, सप्लाई चेन का बहुत विकास नहीं हुआ है, लेकिन चूंकि food processing बाजार बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, तो यह बात कही जा रही है कि जब food processing बाजार बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है तो प्राइवेट सेक्टर इस food processing बाजार के कारण आएगा, इन्वेस्टमेंट करेगा, ढेर सारे कोल्ड स्टोरेज खुद बनाएगा, खुद वेयर हाउस बनाएगा, खुद एग्री वैल्यू चेन का निर्माण करेगा, और ये हो रहा है। और जब ये सब कुछ हो रहा है तो धीरे धीरे यह बात तय है कि भारत में food processing यूनिट के आगे बढ़ने की असीमित संभावनाएं हैं। भारत जो विकसित भारत का ताना बाना बुन रहा है, उसमें एक मजबूत धागा food processing का तो बन ही सकता है, बन ही रहा है और बनेगा ही। अब इसी के साथ साथ एक चर्चा हम करते हैं कि आखिर भारत में food processing के समक्ष चुनौतियां क्या-क्या हैं, क्योंकि आपको एग्जाम में बातें लिखनी है। तो जब हम चुनौतियों की बात करेंगे तो हमें एक चुनौती दिखती है, ठीक, जो हमें चुनौती दिखती है वो ये है, जो पहली चुनौती दिखती है वो ये है कि भले ही भारत का शहरीकरण हो रहा है, लेकिन आज भी भारत की प्योर जो शहरी आबादी है वो कम है। कुल आबादी का 30% ही शहरी आबादी है, पहली बात यह। दूसरी बात ये रखना, शहर याद रखना, शहर भूगोल का टुकड़ा नहीं होता है। शहर को जगह से परिभाषित नहीं किया जाता है। वस्तुतः शहर एक प्रकार की संस्कृति होती है और उस संस्कृति में शामिल होते हैं शहर की खान पान, रीत रिवाज, परंपराएं, संस्कार। गांव के खान पान, रीत रिवाज, परंपराएं और संस्कार अलग होते हैं। शहर के खान पान, रीत रिवाज, परंपराएं और संस्कार अलग होते हैं। अगर देखा जाए कि जो ये भारत की शहरी पीढ़ी है ना, ये अपने खान पान के मामले में उतनी शहरी नहीं है जितना इसे होने चाहिए। खान पान रह रहे हैं शहर में, लेकिन खान पान के मामले में उतनी शहरी नहीं है। अब हमारे जैसा आदमी लंदन में भेज दो, लिट्टी चोखा ही ढूंढेगा, दाल भात चोखा ही ढूंढेगा, ठीक, मोटी रोटी और सरसों के साग ही ढूंढेगा। यह सिर्फ मेरी एक कहानी नहीं है, यह शहरों में रह रहे बहुमत के वर्ग की कहानी है। क्योंकि हम शहर में भरे ही रह रहे हैं, हमारे संस्कार तो अभी गांव के खूंटे में ही बंधे हैं। और यह बुरी बात नहीं, अच्छी भी बात है। और मैं तो इसे गर्व से कहता हूं कि शरीर शहर में है, लेकिन मेरा मन तो उन्हीं गेहूं के खेतों में, सरसों के खेतों में, गांव के खेतों में, भैंस के बथानों में, तालाब के किनारे वहीं खड़ा है।
कमोवेश वो हर आदमी इसी कसमकश में जी रहा है जो पहली पीढ़ी का शहरी है। मैं तो पहली पीढ़ी का शहरी हूं, मैं का तात्पर्य मेरे जैसे ढेर सारे लोग जो पहली पीढ़ी में गांव छोड़ के आए हैं, शहरों में काम धंधा रोजगार कर रहे हैं। तो जो पहली पीढ़ी का शहरी है उसकी भी खान पान की आदतें शहरी नहीं है, और जो हमसे पहले भी रह रहे हैं उनकी भी बमुश्किल से दूसरी या तीसरी पीढ़ी ही शहरों में रह रही है, इसलिए खान पान की आदतें अभी भी ग्रामीण ही बनी हुई है। और इसलिए गौर से देखा जाए तो कुछ मेट्रोपॉलिटन सिटीज को छोड़ करके अन्य शहरों में प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों की मांग बहुत कम है। आज भी रेस्टोरेंट चलाने वालों को अपने रेस्टोरेंट चलाने के लिए बोर्ड लगाया लगाना पड़ता है कि हमारे यहाँ का खाना माँ के हाथों के खाने जैसा मिलता है। कभी आपने देखा होगा तमाम रेस्टोरेंट के सामने बोर्ड लगे होंगे जहां लिखा होता है कि हमारे यहाँ का खाने में माँ के हाथ के खाने जैसा स्वाद है। लिखा होता है कि नहीं लिखा होता है? लिखा होता है। मैंने खुद कई रेस्टोरेंट में देखा है कि हमारे यहाँ के खाने में माँ के हाथ के खाने जैसा स्वाद है। तो फिर पहले मैं सोचता था ये क्या है, बाद में जब अर्थशास्त्र समझ में आया तो मैंने इसको आर्थिक नजरिए से देखा कि यह अपने ग्राहकों को लुभाने का एक तरीका है, क्योंकि आज भी हमारे भारत का आदमी सर्वाधिक स्वाद तो माँ के हाथों में ही ढूंढता है और होता भी सर्वाधिक स्वाद माँ के हाथों में ही है। यानी कुल मिला जुला करके कहने का तात्पर्य है कि जो पहली पीढ़ी शहर में आई है उसकी तो खान पान की आदतें शहरी हुई ही नहीं है, जो हमसे पहले की पीढ़ी दूसरी और तीसरी पीढ़ी भी शहरों में रह रही है, कमोवेश उनकी भी खान पान की आदतें कुछ न कुछ ग्रामीण बनी हुई है। इसलिए हम देखते हैं कि जितनी बड़ी हमारी शहरी आबादी है उसके हिसाब से हमें हमारे यहाँ प्रोसेस्ड फूड की, प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों की मांग बहुत कम है। यह एक चुनौती है। ठीक साथ साथ एक और बात है, आपने अखबारों में देखा होगा, आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा, अभी त्योहार आ रहे हैं दिवाली, उसमें आप पढ़ेंगे कि स्वास्थ्य विभाग, खाद्य विभाग की टीम ने छापा मारा तो इस दुकान पर, इस मिठाई की दुकान पर इतने क्विंटल नकली मावा पकड़ा जो केमिकल से बना है, इतना दूध पकड़ा जो केमिकल से बना है, इतना पनीर पकड़ा जो केमिकल से बना है, प्लास्टिक के पनीर, मतलब ऐसा पनीर जो दूध से नहीं, केमिकल्स का उपयोग आटे में करके बनाया जाता है, उसे कॉमन भाषा में प्लास्टिक के पनीर कहते हैं, मार्केट में खूब है। हमारे अखबारों के द्वारा, हमारे सोशल मीडिया के द्वारा आए दिन हमारे सामने फास्ट फूड, मिल्क प्रोडक्ट में केमिकल्स के मिलाने की ढेर सारी खबरें आती हैं।
इन खबरों ने शहरी मध्य वर्ग के, शहर में रहने वाला जो मिडिल क्लास है उसके एक बड़े तबके को प्रोसेसिंग फूड्स के खिलाफ खड़ा कर दिया है। ठीक, क्या कर दिया है? प्रोसेसिंग फूड्स के खिलाफ खड़ा कर दिया है। यह दूसरी चुनौती है कि हम एक आपके घर में ही मम्मी कहेंगे बाहर बाहर जाना, बर्गर मत खाना, ठीक, ये मत खाना, मम्मी कहती है, क्योंकि जो बर्गर बना रहा है वह कई दिनों से एक ही तेल का इस्तेमाल कर रहा है। जो कुरकुरे चिप्स बना रहा है कई दिनों से एक ही तेल का इस्तेमाल कर रहा है। जो आप दुकान से मिठाइयां खरीद के ला रहे हैं वो मिठाइयां आपको लगता है खोए की है, वो नकली खोए की बनी हुई है, केमिकल्स युक्त है। और शहर का एक बड़ा तबका सच में इस पैकेट बंद फूड्स के खिलाफ खड़ा हो गया है। अब उसे ओरिजिनल भी दोगे तो कहेगा नहीं नहीं हम बाहर का नहीं खाते हैं, नकली है। इसने भी food processing industry के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ी कर दी है। इसने भी food processing industry के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ी कर दी है। बाजार में अगर अगर असली खाने का पदार्थ बिक भी रहा है तो भी लोग उसे संशय की निगाह से देखते हैं। आप लोगों ने महसूस किया होगा। यह भारत में food processing के सामने बड़ी चुनौती है। इसलिए भारत सरकार तमाम प्रयास कर रही है और करना भी चाहिए कि यदि food processing industry को आपको आगे बढ़ाना है तो आपको ऐसे संस्थागत प्रयास करने होंगे ताकि जो व्यक्ति खा रहा है वह यह श्योर हो कि वह गुणवत्तापूर्ण भोजन ही ले रहा है, उसके स्वास्थ्य को नुकसान नहीं पहुंचेगा। साथ साथ जो अगली चुनौती यह है कि भारत में जो प्रोसेसिंग इंफ्रा जैसे कोल्ड स्टोरेज का, वेयर हाउस का, फूड पार्क आदि में प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट बहुत नहीं हुआ है, इसलिए यह क्षेत्र पिछड़ा हुआ है। यह क्षेत्र सरकार के ही भरोसे खड़ा है। वर्तमान सरकार अभी दो दिन पहले एक प्रयास लेकर के आई है कि नेशनल food processing विजन 2030 अभी कल या परसों में लेकर, परसों संबंध लेकर के आई है। उसमें यही काम किया गया है कि कैसे हम food processing sector में प्राइवेट सेक्टर के इन्वेस्टमेंट को आकर्षित करें, क्योंकि जब तक प्राइवेट सेक्टर इस food processing में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा यह क्षेत्र पिछड़ा ही रहेगा। ठीक, तो अब तक प्राइवेट सेक्टर का बेहतर इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ है, इसलिए यह क्षेत्र पिछड़ा हुआ है, इसलिए चुनौती बड़ी दिख रही है। साथ साथ यह भी देखा जा रहा है कि जो हमारा प्रोसेसिंग सेक्टर है इसमें न्यू बिजनेस शुरू करने के लिए बेहतर कर्ज की व्यवस्था नहीं है। क्योंकि इसमें न्यू बिजनेस शुरू करने के लिए बेहतर कर्ज की व्यवस्था नहीं है, इसलिए भी नए नए स्टार्टअप food processing में बहुत अधिक आ नहीं रहे हैं। सरकार को चाहिए, सरकार कर भी रही है, अभी किया है उसने वो food processing के लिए स्टार्टअप को बढ़ावा दे रही है और उनके लिए बहुत आसान शर्तों पर लोन उपलब्ध करा रही है। तो हम मुद्दा है हम चुनौतियों का, तो चुनौतियों में एक चुनौती है कि food processing में न्यू बिजनेस के लिए सस्ते कर्ज की और तुरंत कर्ज उपलब्ध कराने की व्यवस्थाएं भारत में कम है, संकुचित हैं। सरकार भले कह दे लेकिन धरातल पर तो नहीं है। बैंक वाले तमाम माइक्रो संस्थान नए स्टार्टअप को लोन नहीं देते हैं, बहुत घुमाते हैं। तो कर्ज की बेहतर व्यवस्था का न होना भी एक चुनौती है। ठीक, तो ये रही food processing की समक्ष उत्पन्न चुनौतियां और ये रही food processing को की भारत में संभावनाएं और ये रही food processing की परिभाषा। यानी आपको food processing की परिभाषा क्लियर हो गई होगी, आपको food processing की भारत में क्या संभावनाएं हैं ये क्लियर हो गई होंगी, आपको food processing के सामने क्या चुनौतियां हैं ये क्लियर हो गई होंगी। छोटा सा से चैप्टर है, बमुश्किल से आधे घंटे 45 मिनट का, एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अभी देखिए पिछले साल मेंस में इससे सवाल आया था, मतलब ये जो मेंस हुआ ये नहीं, इसके पिछले साल जो मेंस हुआ था उसमें ये सवाल आया था और आते ही रहेगा क्योंकि 2030 तक सरकार इस पर बहुत काम करेगी, उसके बाद भी करेगी। अभी इसलिए ज़्यादा कर रही है क्योंकि इस सेक्टर का जितना इस्तेमाल अर्थव्यवस्था में होना चाहिए, सच है कि हम एक परसेंट भी नहीं कर पाए। समझना बात को, सच है कि हम एक परसेंट भी नहीं कर पाए। तो आइए देखते हैं कि अब तक भारत में इसको बढ़ावा देने के लिए क्या-क्या काम किए गए। तो देखिए, food processing को बढ़ावा देने की पहल तो आजादी के बाद ही हुई, लेकिन food processing कृषि मंत्रालय के अधीन था। भारत का एक्चुअल में शहरीकरण तो उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के बाद हुआ है। तेजी से शहर बने बसे हैं और जब तेजी से शहर बढ़ेंगे तभी तो food processing आगे बढ़ेगी। तेजी से शहर बढ़ेंगे तो तभी तो food processing आगे बढ़ेगी। इक्यानवे के सुधारों के बाद पैसा बड़े शहरों से छोटे शहरों की ओर फ्लो होना शुरू हुआ, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट छोटे शहरों की ओर जाना शुरू हुआ, रोजगार के अवसर छोटे शहरों में उत्पन्न हुए, शहरीकरण तेजी से बढ़ा। तो इक्कीसवीं शताब्दी तक आते आते ये जरूरत महसूस की गई कि क्यों न हम एक अलग से food processing के लिए मंत्रालय ही बना दें और इसे कृषि मंत्रालय से बाहर कर दें। तो 2001 में सरकार ने खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय बनाया। 2001 में मिनिस्ट्री ऑफ food processing 2001 में बनाया।
और इसके कुछ कार्य सौंपे गए और इसके कार्यों को सैद्धांतिक रूप से कई भागों में बांटा गया। जैसे इसके कुछ कार्य होते हैं जिसे हम नीतिगत सहायता के कार्य कहते हैं, अर्थात food processing मंत्रालय, ठीक, पॉलिसी के बारे में कार्य बनता है तो वह देश में, अब कहोगे क्या कार्य करता है, तो food processing मंत्रालय ढेर सारी नीतियों का प्रतिपादन करता है ताकि food processing को बढ़ावा दिया जा सके, और उन नीतियों का कार्यान्वयन भी करता है, यानी उन नीतियों को लागू भी करता है। साथ साथ कई नीतिगत पहल भी की गई है, जैसे बियर एल्कोहल को छोड़ करके 100% विदेशी निवेश food processing में ला दिया गया है। देखो, एल्कोहल भी food processing में ही आता है, बियर भी food processing में ही आता है। तो सरकार ने कहा कि बियर और एल्कोहल को छोड़ करके हम 100% एफडीआई ला रहे हैं, यानी बियर और एल्कोहल के अलावा दुनिया की कोई भी कंपनी आ सकती है। 100% एफडीआई है। एफडीआई पढ़ाएंगे तो बताएंगे क्या है। 100% एफडीआई यानी 100% भारत में आकर के अपनी यूनिट लगा सकती है, सब शत प्रतिशत मालिकाना हक उन्हीं का रहेगा, कोई रोक टोक नहीं है। ठीक, साथ साथ दूसरी जिम्मेदारी इसको सौंपी गई, तीसरी जिम्मेदारी सौंपी गई है कि कच्चे उत्पादों को मूल्यवर्धित उत्पादों में तब्दील करने हेतु इंफ्रा का निर्माण करना भी एक food processing ministry की जिम्मेदारी है। आप कहोगे कच्चे उत्पादों को मूल्यवर्धित उत्पादों में तब्दील करने की जिम्मेदारी का मतलब क्या होता है? देखो Economy में जी, देखो नॉर्मल जीवन में जिसे आप प्रोडक्शन कहते हो उसे Economy में वैल्यू एडिशन कहा जाता है, मूल्यवर्धन कहा जाता है। अर्थात मेरे आसपास क्या है, हाँ देखो मेरे आसपास एक बोतल का पानी है, इसी से समझा देता हूं। एक भाषा में हम कह सकते हैं कि ये किनले कंपनी का पानी है, मैं प्रचार नहीं कर रहा हूं, ऐसे मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, ठीक ना। जैसे मान लो किनले कंपनी का पानी है, तो हम कह सकते हैं किनले कंपनी ने दस बोतल पानी का उत्पादन किया, हम कह सकते हैं नॉर्मल भाषा में कैसा दस बोतल पानी बना रही है। Economy की भाषा में हम कह सकते हैं कि एक रुपये का पानी, एक रुपये की ये बॉटल, लागत आई दो रुपये, दो रुपये अन्य खर्च यानी चार रुपये, और चार रुपये के पानी को मार्केट में ले आकर के पंद्रह रुपये का समझौता यह पानी है पंद्रह में बेच दिया। यानी इस कंपनी ने चार रुपये के का, और उस चार रुपये में क्या है, एक रुपये का पानी है, पचास पैसे का रेपर है, एक रुपये की बॉटल है, यही लगाया। यानी प्लास्टिक का कागज के पानी का कच्चे माल के रूप में इस्तेमाल किया है, और जिस कच्चे माल की कीमत चार रुपये थी उसे वैल्यू, उसी चार रुपये का वैल्यू एडिशन कर दिया, मूल्यवर्धन कर दिया, कितने में, पंद्रह रुपये में, क्योंकि वही चार रुपये खर्च करके एक बॉटल की पानी बनाया।
तो उसे मार्केट में पंद्रह में बेच दिया, यानी कच्चे माल का वैल्यू एडिशन किया। लेकिन कहानी इतनी भी सस्ती नहीं है। इस प्लास्टिक की बॉटल को बनाने में, इस, इस रैपर को बनाने में, ढक्कन को बनाने में, इस रैपर को बनाने में उसे यूनिट लगाना होगा, इंफ्रा लगाना होगा, पानी को निकालने, फिल्टर करने में, इन सब में इंफ्रा लगाना होगा। भारत में जो कच्चे मालों को प्रोसेस फूड में तब्दील करने का जो इंफ्रा है, इस इंफ्रा का भी निर्माण बहुत नहीं हुआ है। ठीक साथ साथ भारत में प्रोसेसिंग यूनिट से जुड़ी टेक्नोलॉजी का भी विकास बहुत नहीं हो पाया है। तो इस मंत्रालय को कहा गया है, काम सौंपा गया कि मंत्रालय कच्चे उत्पादों को मूल्यवर्धित उत्पादन में तब्दील करने हेतु इंफ्रा का निर्माण करेगा। मंत्रालय प्रोसेसिंग से जुड़ी हुई टेक्नोलॉजी का विकास करने में इंफ्रा का निर्माण करना करेगा। यह इस मंत्रालय की जिम्मेदारी है, समझिएगा। यानी मंत्रालय को काम सौंपा गया कि आप food processing को बढ़ाने के लिए जिन जिन नीतियों की जरूरत होगी उन नीतियों का प्रतिपादन करेंगे, उनका कार्यान्वयन करेंगे। मंत्रालय से कहा गया कुछ नीतिगत पहल किए कीजिए, तो मंत्रालय से कहा गया, मंत्रालय कहना ठीक है, हम बियर और अल्कोहल को छोड़ करके 100% एफडीआई दे देते हैं। मंत्रालय ने कहा कि हम कच्चे पदार्थों को मूल्यवर्धित पदार्थों में तब्दील करने के लिए इंफ्रा का निर्माण करते हैं। मंत्रालय ने कहा कि हम प्रोसेसिंग से जुड़ी टेक्नोलॉजी का विकास करते हैं। साथ ही साथ मंत्रालय ने कहा, मंत्रालय से कहा गया कि आप कुछ विकासात्मक पहल करेंगे, जैसे मेगा फूड पार्क का विकास करेंगे, कोल्ड स्टोरेज चैन का विकास करेंगे, ढेर ढेर सारे मेगा फूड पार्क बनाएंगे, ढेर सारा कोल्ड स्टोरेज बनाएंगे देश में। जो देश में जितने भी स्लाटर हाउस हैं, बूचड़ खाने हैं, उनका आप आधुनिकीकरण करेंगे ताकि मीट इंडस्ट्री को भी वर्ल्ड क्लास पर बनाया जा सके और भारत से मीट को ढेर सारे देशों में एक्सपोर्ट किया जा सके। जैसे गल्फ में भारत के मीट की बड़ी डिमांड है, लेकिन उस जानवरों की कटिंग, पैकिंग या उनकी शुद्धता की अगर गारंटी मंत्रालय ले लेगा तो ढेर सारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा। तो मंत्रालय के कुछ विकासात्मक पहल है जिसके तहत मंत्रालय मेगा फूड पार्क का विकास करता है, कोल्ड स्टोरेज चैन का विकास करता है, बूचड़खाने का आधुनिकीकरण करता है। साथ साथ मंत्रालय कुछ प्रोत्साहन वाले पहल भी करता है, यानी food processing को कैसे प्रोत्साहन दिया जाए, इस व्यवसाय को कैसे प्रॉफिटेबल बिजनेस में तब्दील किया जाए, इससे संबंधित कार्य भी मंत्रालय करता है। इसके तहत मंत्रालय food processing से जुड़े हुए सेमिनार का आयोजन करता है, प्रदर्शनियों का आयोजन करता है, मेले का आयोजन करता है। किसका करता है? Food processing से जुड़े हुए सेमिनार का आयोजन करता है, प्रदर्शनियों का आयोजन करता है, मेले का आयोजन करता है। भाई इतना मेला वाला लगाएगा, सेमिनार करेगा, प्रदर्शनी करेगा, तभी तो लोग food processing को जानेंगे, ठीक आगे बढ़ेंगे। समझ में आ रही बात? तो एक 2001 में जो मंत्रालय बनाया गया, उस मंत्रालय के तहत इतना काम सौंप दिया गया और मंत्रालय बहुत बेहतरी से इन काम को कर भी रहा है। साथ साथ एक बड़ी चिंता थी, ठीक। और ये थी कि food processing हमारे देश में कई विभागों में बंटा हुआ था, कई विभागों में बंटा हुआ था। तो ये हुआ कि क्यों ना हम food processing, मान लो किसी एक व्यक्ति को एक यूनिट खोलना है food processing का, तो कभी उस ऑफिस में दौड़ रहा है, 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 और इन विभागों में समन्वय नहीं हो, हो पाता था। और सबसे बड़ी दिक्कत जो असली थी वो ये थी कि भारत में खाद्य पदार्थ गुणवत्तायुक्त होने चाहिए, स्वास्थ्यवर्धक होने चाहिए, इन्हें खाने से खाने वाले के स्वास्थ्य पर कोई खतरा नहीं होगा, इसके लिए कोई सिंगल डिपार्टमेंट जिम्मेदार नहीं था, कई डिपार्टमेंट जिम्मेदार था। कोई जा रहा है तो कोई नहीं जा रहा है, कोई ऐसे कर रहा है वैसे कर रहा है। और एक बात जान लीजिएगा, food processing को आगे बढ़ाना होगा तो आपको फूड सिक्योरिटी, फूड स्टैंडर्ड को आगे बढ़ाना होगा। यहां फूड सिक्योरिटी से तात्पर्य है कि जो भोजन आप खा रहे हैं वो सुरक्षित होना चाहिए, एक स्टैंडर्ड पर होना चाहिए, स्वास्थ्य के मानकों पर होना चाहिए। सरकार को यह जरूरत महसूस हो रही थी, इसलिए सरकार ने 2008 में एक और पहल की, एक अधिनियम लाया, और जिस अधिनियम का नाम है खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम, food safety and standard act 2006। और इस अधिनियम के तहत सरकार ने कहा कि फूड सिक्योरिटी और उसके स्टैंडर्ड से जुड़े सभी मामलों को कई विभागों के नियंत्रण से हटा करके किसी एक डिपार्टमेंट के अधीन ला जाएगा। इस अधिनियम में कहा गया और एक डिपार्टमेंट के अधीन लाया भी गया। ठीक, तो डिपार्टमेंट कौन है? तो भाई जब इस कानून में कह दिया गया कि एक डिपार्टमेंट के अंतर्गत लाया जाएगा तो डिपार्टमेंट बनाया जाएगा। तो इसी कानून के तहत 2008 में, साल था 2008 का, और एक संस्थान बनाया गया जिसका नाम रखा गया food safety and standard authority of India, भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण, जिसे एफएसएसएआई कहा जाता है। आप अब खाने की दुकान पर जाना, किसी दुकान पर कोई अचार खरीदना, कोई मुरब्बा खरीदना, कोई जूस खरीदना, तो ढंग से बॉटल को देखना, उस पर लिखा होता है F S C, F S S A I द्वारा प्रमाणित। यानी कोई भी चीज़ अगर F S S A I द्वारा प्रमाणित नहीं है तो इसका मतलब है कि वह स्वास्थ्य के लिए अभी उसकी टेस्टिंग नहीं हुई है, वह स्वास्थ्य के लिए लाभदायक नहीं है, बिना लैब के ही मार्केट में लाया गया है।
ठीक, इस एफएसएसएआई को टारगेट दिया गया कि आप फूड मटेरियल की गुणवत्ता को सुनिश्चित करेंगे, आप इस बात को तय करेंगे कि उपभोक्ता जो दे करके खरीद रहा है, खा रहा है, उससे उसके स्वास्थ्य को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। यह पहल की गई 2008 में। यानी food processing को 21वीं शताब्दी में आगे बढ़ाने के लिए जो काम किया जा रहा है, पहला food processing मिनिस्ट्री 2001, फिर food safety and standard act 2006, फिर 2008 में एफएसएसएआई की स्थापना ये की गई। उसके बाद कॉन्सेप्ट आया मेगा फूड पार्क का और कहा गया कि इस मेगा फूड पार्क पर कॉन्सेप्ट कर, पर हम कंसंट्रेशन करेंगे। और वर्तमान में तो मेगा फूड पार्क ही food processing की आत्मा बन के खड़ा हो गया है। तो आइए आपको मैं समझाता हूं क्या है यह मेगा फूड पार्क। दरअसल ये जो मेगा फूड पार्क हैं यह एक संस्थान के रूप में काम करते हैं। नाम है मेगा फूड पार्क, लेकिन है एक संस्थान। यह संस्थान जिसे मेगा फूड पार्क का नाम दिया गया है कुछ यूं काम करता है। मेगा फूड पार्क है, ये हो गया संस्थान, ये एक बड़ा एरिया एक्वायर कर लेगा और इस एरिया को नाम क्या दे दिया जाएगा, मेगा फूड पार्क। यहां ढेर सारी किस्म की प्रोसेसिंग यूनिट लगा दी जाएगी। प्रोसेसिंग यूनिट मतलब food processing करने वाली कंपनियां लगा दी जाएंगी। मान लो यहां अचार बनाने वाली कंपनी लगा दी गई, यहां जूस बनाने वाली कंपनी लगा दी गई कि एप्पल खरीद के ला रहे हैं, एप्पल जूस बना रहे हैं, आंवला खरीद के ला रहे हैं, आंवला जूस बना दे रहे हैं। बात समझ रहे हो ना? यहां गेहूं को आटे में तब्दील करने वाली, धान को चावल में तब्दील करने वाली, मोटे अनाजों को पैकिंग करने वाली यूनिट लगा दी गई। ढेर सारी सब्जियों को ऐसे पैकिंग किया जाए कि देर तक खराब खराब ना हो, उनकी यूनिट लगा दी गई। किसी चिप्स बनाने की यूनिट लगा दी गई, स्लाटर हाउस बना दिया गया, मीट पैकिंग इंडस्ट्री लगा दी गई, झींगा प्रोसेसिंग यूनिट लगा दी गई, फिश प्रोसेसिंग यूनिट लगा दी गई। ये सब यूनिट लगा दी जाती है। यानी सभी प्रकार की प्रोसेसिंग इसी एरिया में होगी। और ये सब कौन लगा रहा है? मेगा फूड पार्क। और इस एरिया को भी क्या कहा जा रहा है? मेगा फूड पार्क। लगा भी रहा है मेगा फूड पार्क और एरिया को भी क्या कहा जा रहा है? मेगा फूड पार्क। उसके बाद यहीं पर स्किल सेंटर बना देगा, बॉटल बनाने वाला सेंटर यहीं पर बना देगा, यहीं ऑफिस बना देगा, यहीं पर बैंक बना देगा। ये सारी चीजें यहीं पर बना दी जाएंगी। समझ में आ गई बात? ये सारी चीजें यहीं पर बना दी जाएंगी। यानी food processing के लिए जितनी जरूरी चीजें होती हैं, जैसे मान लो हम पानी है, पानी की बॉटलिंग करने वाला संयंत्र तो बनाया जाएगा, पानी के फिल्टर करने वाला संयंत्र तो बनाया जाएगा, लेकिन ये बॉटल बनाए जाने वाला संयंत्र लगा दिया जाएगा, ढक्कन बनाने वाला, ये बनाने वाला सब लगा दिया जाएगा।
यानी खाद्य पदार्थ आए इस एरिए में और इस एरिए से पूरी तरह बन करके सप्लाई होने जाए, और उसे सप्लाई के लिए तैयार होने के लिए जितनी चीजों की जरूरत है सब यही एफएसएसआई का ऑफिस खोल दिया जाएगा, सब चीजें एक ही एरिए में लगा दी समझ रहे हो बात को ना? अगर मान लो आपको एप्पल से एप्पल जूस बनाना है तो एप्पल उसको जूस तब्दील करना, उसमें कुछ डालना खराब ना हो, उसकी पैकिंग की इंडस्ट्री वहीं लग जाएगी, उसकी बॉटलिंग इंडस्ट्री लग जाएगी, बैंक वहीं लग जाएगा, सारी चीज़ें वहीं लग जाएगी। बैंक से लोन भी तो मिलना है, तो सारी चीज़ें वहीं लग जाएगी। यानी आपको रॉ मटेरियल लाना है, उसे कंप्लीट पैकेट मटेरियल में तब्दील कर देना है। जितनी चीजें हैं सब एक ही कैंपस में खड़ी हो जाती हैं, उसे कहा जाता है मेगा फूड पार्क। और जो ये व्यवस्थाएं करता है उसे भी कहा जाता है मेगा फूड पार्क। जो ये व्यवस्थाएं करता है उसे भी कहा जाता है मेगा फूड पार्क। समझना। अब ये मेगा फूड पार्क करता क्या है, करता क्या है मेगा फूड पार्क? तो यह मेगा फूड पार्क फार्मर से, जो हमारे किसान हैं, जो हमारे फार्मर हैं, इन फार्मर से सारी चीजें खरीद लेता है। गेहूं खरीद लेगा, आटे में तब्दील करेगा, मिर्च खरीदेगा, अचार में तब्दील करेगा, नींबू खरीदेगा, अचार में तब्दील करेगा, एप्पल खरीदेगा, अमरूद खरीदेगा, जूस में तब्दील करेगा, केला खरीदेगा, चिप्स बनाएगा, जो भी। यानी ये मेगा फूड पार्क ही किसानों से उनके उत्पाद खरीद ले रहा है और पैकिंग कर रहा है, बना रहा है, और फिर जो हमारे रिटेलर हैं, खुदरा दुकानदार हैं, उन सबको यहीं से सप्लाई कर दे रहा है। ठीक, समझना, ठीक, इनसे खरीद रहा है, ठीक, यानी मेगा फूड पार्क किसानों से प्रोडक्ट खरीद करके प्रोसेसिंग यूनिट को बेच देते हैं और प्रोसेसिंग यूनिट से पुनः इसको क्या कर देते हैं, सप्लाई कर देते हैं। यही कॉन्सेप्ट है मेगा फूड पार्क का। पूरी दुनिया में food processing को आगे बढ़ाने के लिए इसी मेगा फूड पार्क के कॉन्सेप्ट पर काम किया जा रहा है। कुल मिला जुला करके हम कहें तो यह जो मेगा फूड पार्क होते हैं यह एक क्लस्टर आधारित दृष्टिकोण पर काम करते हैं, अर्थात प्रोसेसिंग से जुड़ी जितनी भी सहायक अवसंरचना है वो एक ही जगह पर होती है, यही होती है। प्रोसेसिंग से जुड़ी जितनी भी सहायक अवसंरचना है, हमने बताया, सारी की सारी यहीं पर स्थापित होती है। और जब किसी भी उद्योग से जुड़ी सहायक अवसंरचनाएं उसी उद्योग के कैंपस में स्थापित कर दी जाती है तो उसे ही कहते हैं क्लस्टर बेस्ड दृष्टिकोण, क्लस्टर आधारित दृष्टिकोण। तो मेगा फूड पार्क भी इन्हीं क्लस्टर आधारित दो कॉन्सेप्ट पर काम करते हैं। 2021 तक 42 मेगा फूड पार्क को मंजूरी दी जा चुकी है, इन पर काम तेजी से किया जा रहा है।
तो ये रही कहानी मेगा फूड पार्क की। उसके बाद 2021 में एक बेहद भारी काम शुरू हुआ, जिसे हम कहते हैं national mission on food processing, राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण मिशन। एक कंफ्यूजन दूर कर लीजिएगा। दरअसल ये नेशनल food processing मिशन शुरू किया गया था 2012 में और उसके भीतर थोड़े थोड़े काम किए जा रहे थे, लेकिन 2021 में आत्मनिर्भर भारत अभियान को लेकर के जब भारत सरकार आई, एक चीज कंफ्यूज हो जाओगे तुम लोग, ऐसे समझाते हैं। 2012 में बात चल रही थी national mission for food processing की, अलग-अलग काम किए जा रहे थे, लेकिन कोरोना जब आया और कोरोना से निपटने के लिए, कोरोना के घाव पर मरहम लगाने के लिए भारत सरकार जब आत्मनिर्भर भारत अभियान लेकर के आई तो उसमें अर्थव्यवस्था के सभी सेक्टर को बूम देने की कोशिश की गई। उसी अभियान के तहत कहा गया कि हम food processing में भी काम करेंगे और food processing को हम इस कदर विकसित करेंगे कि यह food processing एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए विकास के इंजन के रूप में काम करेगा। यानी यह अकेले पूरे के पूरे कृषि क्षेत्र को आगे बढ़ा देगा, खेती किसानी के क्षेत्र में रोजगार दे देगा, देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ा देगा। और यह बात कही गई 2021 में, यानी 2012 वाले नेशनल food processing मिशन को 2021 में पुनः संयोजित किया गया, ठीक। और साथ-साथ कहा गया, इस मिशन द्वारा कहा गया कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में जो food processing स्कीम और एग्रीकल्चर स्कीम अलग-अलग चल रही है, इसी नेशनल food processing मिशन द्वारा उनके बीच समन्वय स्थापित किया जाएगा। यानी नेशनल food processing मिशन कुछ यूं काम कर रहा है, अगर ये कहें national, national food processing mission, ये कर क्या रहा है? इसके तहत कहा जा रहा है कि जो एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने की स्कीम चल रही है, जो देश में एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने की स्कीम चल रही है, और एक तरफ देश में कई कई food processing को बढ़ावा देने की स्कीम चल रही है, ठीक। तो कहा गया कि इस एग्रीकल्चर और food processing को बढ़ावा देने की स्कीम में कई जगह समन्वय की जरूरत है, कई जगह समन्वय की जरूरत है। इस समन्वय का काम करेगा नेशनल food processing मिशन। यह राज्यों में काम करेगा, केंद्र शासित प्रदेशों में काम करेगा। साथ साथ नेशनल food processing मिशन के तहत कहा गया कि यह मिशन प्रसंस्करण उद्योगों का आधुनिकीकरण करेगा, कोल्ड स्टोरेज चैन का विकास करेगा, देश में मेगा फूड पार्क की स्थापना करेगा, स्लाटर हाउस बूचड़ खाने का आधुनिकीकरण करेगा। यह दायित्व सौंपा गया और खूब तेजी से काम चल रहा है इस नेशनल food processing मिशन पर। इसी के साथ साथ थोड़ा हम जब पीछे बढ़ते हैं।
थोड़ा हम पीछे बढ़ते हैं, तो थोड़ा हम पीछे बढ़ते हैं तो हमको साल मिलता है 2016 का। और 2016 के साल में हमारे प्रधानमंत्री एक बड़ी महत्वाकांक्षा योज-, महत्वाकांक्षी योजना लेकर के आए थे, एक मिशन मोड प्रोजेक्ट लेकर के आए थे, जिसमें उन्होंने, जिसका उन्होंने नाम दिया था, जिसको प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। और इसके तहत उन्होंने कहा था, ठीक, कि किसान संपदा योजना है 2016 में। उन्होंने कहा था कि अगर हमें किसानों की आय को दोगुनी करनी है तो हमें खेतों को food processing से जोड़ना होगा, खुदरा बिक्री केंद्रों से जोड़ना होगा। यानी खेतों में जो उत्पादन हो रहा है यह food processing यूनिट तक पहुंचे और वहां से खुदरा बिक्री केंद्रों तक पहुंचे। यह 4 साल की योजना थी। यानी खेत, उद्योग और दुकान, इन सबको जोड़ देना है। और दुकान से कौन जुड़ जाएगा? उपभोक्ता जुड़ जाएगा। ठीक, यानी सरकार कह रही है कि कुछ नहीं करना है, जोड़ना है, जोड़ना है। यह हमारा खेत है, ठीक, इसको जोड़ना है किससे? ठीक, प्रोसेसिंग यूनिट से, प्रोसेसिंग यूनिट से, प्रोसेसिंग यूनिट से को किससे जोड़ना है? खुदरा दुकानदार से, खुदरा दुकानदार से। बाकी या उपभोक्ता से खुद ही जुड़ जाएगा। खेत में उत्पादित वस्तुएं तेजी से बिना नष्ट हुए प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग यूनिट तक पहुंचेंगी, प्रोसेसिंग यूनिट से खुदरा दुकानदारों तक पहुंचेंगे, यहां से उपभोक्ता खरीद लेगा। यही थी प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। यानी खेत से लेकर के हम कह सकते हैं कि खेत से लेकर के खुदरा बिक्री केंद्रों तक जो सप्लाई चेन है, उस सप्लाई चेन को ठीक करना है और उस सप्लाई चेन में को ठीक करते हुए एकदम आज के मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर देना है। मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब यह नहीं कि खेत में उत्पादन हो गया आलू का तो आलू अब सड़ रहा है, नहीं, हमारे पास मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए कि आलू तुरंत या तो प्रोसेसिंग यूनिट में पहुंच रहा है, नहीं तो कोल्ड स्टोरेज में पहुंच जा रहा है। ठीक, और यहां से प्रोसेसिंग यूनिट यानी ढेर सारे मेगा फूड पार्क वर्क बनाएंगे, यहां से बन के वो तेजी से रिटेल स्टोर पर पहुंच रहा है, यहां से वो खुदरा दुकानदार पर पहुंच जा रहा है। तो प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना में कहा गया कि ये प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना सिर्फ स्पेशल इस बात पर काम करेगी कि खेत से लेकर के, फिर से सुनिए, गौर से सुनिए, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना में कहा गया, लाई गई 2016 में और सरकार ने कहा कि मिशन मोड पर इस पर हम 2020 तक काम करेंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि जब 2020 तक के लिए ही काम करना है तो हमारे गुरुजी जो चीजें बीत गई है उसे क्यों पढ़ा रहे हैं? जी नहीं, 2016 तक के लिए लाई गई थी, 2016 में लाई गई थी 2020 तक के लिए, लेकिन 2020 में महसूस किया गया कि जो लक्ष्य हमने तय किए थे वह हमने प्राप्त नहीं कर पाए, तो इसे बढ़ा दिया गया 2025 2026 के लिए। यानी वर्तमान में 2016 की योजना का लक्ष्य रख दिया गया है 2025 2026 तक के लिए। और साथ साथ कहा गया है वही बात कि खेत से लेकर के खेत से लेकर के खुदरा बिक्री केंद्रों तक जो हमारी सप्लाई चेन काम करती है, उस सप्लाई चेन में मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करेंगे हम किसान संपदा योजना में। और इसके तहत, इस संपदा योजना के तहत जो अब 2025-26 तक चलेगी, पहले से चल रही योजनाओं को भी तेजी से पूरा किया जा रहा है, साथ साथ कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन भी किया जा रहा है। अगर हम देखें कि किन कौन सी पहले से चल रही योजनाओं पर काम किया जा रहा है और कुछ नई योजनाओं पर क्रियान्वयन किया जा रहा है, उनको एक साथ मिला दें तो संपदा योजना के तहत मेगा फूड पार्कों पर काम किया जा रहा है। उन्हीं मेगा फूड पार्क, वो पहले से चल रही योजना, उसको तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है। ये देश में ढेर मेगा फूड पार्क बनाने की कोशिश चल रही है। कोल्ड स्टोरेज चैन पर काम कर जा रहा है। खाद्य प्रसंस्करण और परीक्षण क्षमता का विकास किया जा रहा है, यानी भारत में food processing की जो कैपेसिटी है उसको डेवलप किया जा रहा है। कृषि प्रसंस्करण क्लस्टर अवसंरचना का निर्माण किया जा रहा है। ये नई योजना लाई गई है कि जहां जहां देश में जहां जहां भाई बयालीस ही मेगा फूड पार्क से ही पूरे देश का काम थोड़ा चल रहा है। कहा जा रहा है कि हर जिले में क्लस्टर आधारित प्रोसेसिंग यूनिट का निर्माण करो। जहां मक्का उत्पादन हो रहा है, मक्के के आटा कैसे बने, मक्के से पॉपकॉर्न कैसे बने, उससे संबंधित जो जो जितनी भी यूनिट है लगाओ। कहीं आम का उत्पादन हो रहा है तो आम के लिए, कहीं मछली का उत्पादन हो रहा है मछली के लिए, कहीं झींगा का उत्पादन हो रहा है झींगे के लिए। अर्थात भारत के जिस जिले में, जिस स्थानीय क्षेत्र पर, मिथिला क्षेत्र में मखाने का निर्माण हो रहा है, आज ही इसलिए बता रहा हूं कि आज ही मखाने के क्षेत्र में एक बड़ा इन्वेस्टमेंट आया है मिथिला क्षेत्र में, बिहार के मैथिल क्षेत्र में। तो कहने का तात्पर्य, भारत के जिस क्षेत्र में, नॉर्थ ईस्ट में बागवानी है, अन्नास इत्यादि की खेती पर के लिए अन्नास के जूस बनाने वाले तमाम वहां प्रोसेसिंग यूनिट लगाए जा रहे हैं। और जहां जहां लगाया जा रहा है क्लस्टर बेस पर लगाया जा रहा है कि उस उद्योग से संबंधित जो सहायक उद्योग हैं उसकी भी स्थापना कर दिया जाए, या संपदा के तहत नया काम किया जा रहा है। साथ साथ बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज का भी सृजन किया जा रहा है। मतलब प्रोसेसिंग यूनिट में वस्तुओं को लाने से पहले कि जो कर्जे की व्यवस्था होती है उसका, उसको भी बैंकों द्वारा आसानी से उपलब्ध कराया जा रहा है। मान लीजिए कोई प्रोसेसिंग, कोई व्यक्ति है, कोई किसान है, वह एक ट्रक खरीदना चाहता है कि वह अपने उत्पाद को प्रोसेसिंग यूनिट तक ले जाएगा, या कोई नया व्यक्ति आया वो कहता है कि हम एक प्रोसेसिंग यूनिट लगा रहे हैं लेकिन उसके लिए हमें कर चाहिए ताकि एक ट्रक खरीदें ताकि हम किसान के खेत से सामान अपनी यूनिट तक लाएं। तो यह बैकवर्ड लिंकेज होता है, यानी यूनिट तक लाने के पहले की अवसंरचना है तो बैकवर्ड लिंकेज है, तो उसके लिए उसे कर्ज दिलाया जा रहा है। फॉरवर्ड लिंकेज मतलब वो कह रहा है कि हम अपनी यूनिट में सामान बना तो लिए, लेकिन इस सामान को मार्केट में सप्लाई करने के लिए भी हमें पैसे चाहिए, हमें कर्ज चाहिए, हम अपना बेच के चुका दें, तो इसे फॉरवर्ड लिंकेज कहा जा रहा है, इसका भी सृजन किया जा रहा है। साथ साथ खाद्य सुरक्षा और गुणवत्ता आश्वासन और संरचना पर काम किया जा रहा है। इसका मतलब वही ढेर सारे एफएसएसएआई के लैब पूरे के पूरे देश में बनाए जा रहे हैं ताकि गांव, चौराहे, खेत खलिहान, कस्बे कहीं भी अगर किसी खाद्य पदार्थ का निर्माण हो रहा है, पैकिंग हो रहा है, तो स्वास्थ्य के लिए बेहतर है, इसकी हम गारंटी ले सके, इसका परीक्षण भी कर सके। और इसके अलावा संपदा योजना के तहत मानव संसाधन तथा संस्थानों का विकास किया जा रहा है, अर्थात food processing में ढेर सारे लोगों को स्किल किया जा रहा है एवं ढेर सारे ऐसे इंस्टीट्यूट तैयार किए जा रहे हैं जहां food processing से जुड़ी हुई पढ़ाई हो, ढेर सारे फूड टेक्नोलॉजिस्ट खड़े किए जा सके भारत में, क्योंकि भारत में food processing का भविष्य बड़ा उज्जवल है, बड़ा सुनहरा है। और अगर हमारे पास ऐसे लोग नहीं होंगे जो food processing में स्किल्ड होंगे, ऐसे संस्थान नहीं होंगे जो food processing से जुड़ी ढेर सारे कोर्स अवेलेबल कराएंगे, तो हम भविष्य के फूड टेक्नोलॉजिस्ट, भविष्य के फूड प्रोसेसर कहाँ से खड़े कर पाएंगे और अर्थव्यवस्था का ताना बाना हम बुन कैसे पाएंगे। तो इतना काम किया जा रहा है संपदा योजना के तहत, जिसे 2025-26 तक बढ़ा दिया जा रहा है। और यही कुल बातें हैं food processing की। छोटा सा चैप्टर, छोटा सा अध्याय, बेहतर से पढ़ लीजिएगा और मुझे उम्मीद है आपको एकदम समझ में आ गया होगा, एकदम तैयार हो गया होगा। तो आपके चेहरे पर क्लास अगर हंसी ला रहा है, खुशी ला रहा है, आपके सीने में अगर उस आत्मविश्वास की ज्वाला को हमारी कक्षाएं जला पाने में सफल हो जा रही हैं कि इसी ज्वाला से जिंदगी और समाज के जितने अंधेरे हैं जला करके रख देंगे, अपनी ज़िंदगी में भी रोशनी बिखेर देंगे, पूरे देश दुनिया में रोशनी बिखेर देंगे, तो हमें ज़रूर बताइएगा, ज़रूर सूचित कीजिएगा, क्योंकि हमारी निष्ठाएं अंततः तो समाज के ही उत्कर्ष में हैं।
समाज का उत्कर्ष जरूरी है, राष्ट्र का उत्कर्ष जरूरी है, समाज में उजाला आना ज़रूरी है, राष्ट्र में उजाला आना ज़रूरी है। और समाज और राष्ट्र में उजाला तभी आता है कि ढेर सारे युवा राष्ट्र और समाज के पास हों जिनके पास ज्ञान की पूंजी है। हमारा उद्देश्य है कि हम ढेर सारे ऐसे युवा तैयार कर सकें। तो आप लोग ही वो, वो लोग हो जो समाज को उत्कर्ष की ओर ले जाओगे, जो राष्ट्र की ओर ले जाओगे, राष्ट्र और समाज में उजाला फैलाओगे। तो हमारे द्वारा किए गए प्रयास अगर आपको यह विश्वास दिला पाते हों कि हाँ, एक दिन अंधेरा छटेगा, उजाला आएगा, हम इस देश के विकास के वाहक बनेंगे, हम इस देश के राष्ट्र निर्माण के वाहक बनेंगे, हम अगली पीढ़ी की भारत के उज्जवल भविष्य के वाहक बनेंगे। अगर ये विश्वास आपके भीतर आ रहा हो हमारी क्लास के बाद, या हम इस बात, इस विश्वास को जगाने में तनिक भी सफल हो रहे हों, तो हमें ज़रूर बताइएगा, हमें ज़रूर सूचित कीजिएगा। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते लिखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में पीडीएस के साथ, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।